This is the feeling of daughter-in-law. जब पहली दफ़ा घरायी थी, दरी सैमी और घबरावी थी, तब बेटी कहकर गले लगाए होते, काश आप मेरे पापा जैसे होते. अगर मैं रोती, तो आप मेरे हिम्मत होते, खुद भरी आँखोगी वजाना होते, काश आप मेरे पापा जैसे होते. काश आप मेरे पापा जैसे होते अपने पापा को भी बुला दिया होता उन्हें अपने दिल से निकालने का गुना भी कर दिया होता अगर उस दिल में आप समाई होते काश आप मेरे पापा जैसे होते मेरे बेबाक बोलने मेरे बेबाग बोलने और हसने पर पावंदी न लगाए होते तो मैंने भी तितली की तरह रंग विखराई होते काश आप मेरे पापा जैसे होते जब आपके बेटे ने हाथ उठाया मुझे डराया धमकाया तो बहु के फर्स्त लेना दवाई होते बेटी है मेरी ये खैकर उसे समझाये होते गलत के खिलाफ अवाज उठाये होते काश आप मेरे पापा जैसे होते एक बार अपने बेटे की तरह अपनाया होता जो उसके लिए था वो ही प्यार जताया होता बहु की जगा बेटी बुलाया होता तो मैंने भी पापा जी की जगे पापा बनाए होते काश आप मेरे पापा जैसे होते काश आप मेरे पापा जैसे होते डरना डरना घबराना चीजों का और मुझसे तूट जाना डरना घबराना चीजों का मुझसे तूट जाना सब काम सवार लिये होते अगर संसकार ही इन कहकर न सताय होते एक दफासर पर हाथ फिराय होते काश आप मेरे पापा जैसे होते ये लास्ट मेरी रिक्वेस्ट हर फादर से काश हर पिता ने बेटी और बेटी को फर्क मिटाया होता काश हर पिता ने बेटा और बेटी का फर्क निबाया होता तो ना जाने आज कितनी बेटियों के प्राण बचाए होते आज ना जाने कितनी बेटियों के प्राण बचाए होते यह लास्ट यह खुशनुमा जो टॉपिक है उसके लिए मैं खुश हूँ तेरे चले जाने से मैं खुश हूँ तेरे चले जाने से तुझे खोकर खुद को पाने से मैं खुश हूँ तेरे चले जाने से तुझे खोकर खुद को पाने से तेरे प्यार में खुद को खोने लगी थी, हर रात रोकर सोने लगी थी अब हर सुबा है मेरे मुस्कुराने से, मैं खुश हूँ तेरे चले जाने है ये लास्ट लाइन ठीक से नहीं होकाई थी, वो रिपीट कर रही हूँ काश हर पिता ने बेटा और बेटी के फर्क मिटाए होते, तो ना जाने कितनी बेटियों ने प्राण बचाए होते